Oppo A5 Me Pattern Lock Change Kaise Kare. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में Sikho Hindi Me. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी ओप्पो मोबाइल जिसका मॉडल नंबर है Oppo A5 और आप इसमें अपने पैटर्न लॉक को चेंज करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको आना अपने फ़ोन की सेटिंग में। तो यहाँ पे दोस्तों मेन्यू में से आपको सेटिंग ओपन कर लेनी है ढूंढ के। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन कर ली है। फिर आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो हो जाएगा। तो आपको अपने पेज को स्लाइड करना है ऊपर की तरफ। तो यहाँ पे आपको दोस्तों मिलेगा फिंगरप्रिंट, फेस एंड पासवर्ड का ऑप्शन, तो आपको इसको टच कर लेना है। जैसे ही दोस्तों इस पर टच करते हैं तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिल जाएगा लॉक स्क्रीन पासवर्ड का, तो आपको इसको टच करना है। जैसे ही दोस्तों इस पर टच करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना पैटर्न लॉक ड्रॉ कर लेना है, जो पुराना वाला पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे ड्रॉ कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर ड्रॉ कर लेते हैं तो आपके सामने को इस तरीके का इंटरफेस शो हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे करना है मॉडिफाई पासवर्ड वाले ऑप्शन पे टच। जैसे ही दोस्तों इस पर टच करते हैं तो देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे आ गया है दोबारा से पैटर्न लॉक ड्रॉ करने का ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको अपना पुराना वाला पासवर्ड डाल देना पहले, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपसे कह रहा है देखिए please draw the old pattern. तो हमने यहाँ पुराना पासवर्ड डाल दिया है। अब आप चाहें तो दोस्तों यहाँ से नंबर वाला पासवर्ड डाल सकते हैं, या अगर चाहते हैं दोबारा से कोई अदर पैटर्न लॉक डालना, दोबारा से अलग पैटर्न लॉक लगाना, तो आपको टच करना है अदर इंक्रिप्शन वाले ऑप्शन पे। फिर फर्स्ट ऑप्शन पे आपको टच कर लेना है। तो यहाँ से आपको अपने अनुसार कोई भी पैटर्न लॉक ड्रॉ कर लेना है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे एल ड्रॉ कर देता हूँ और फिर यहाँ पे हमारा ये पासवर्ड चेंज हो चुका है। देखिए मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन को अनलॉक करके दिखाऊंगा फ्रेंड्स। जैसे ही हम इसको स्क्रीन को लॉक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आ रहा है ऑप्शन पैटर्न लॉक डालने का दोबारा से, तो हमने अपना नया पासवर्ड यहाँ पर डाल के अपने स्क्रीन को अनलॉक कर लिया है। तो इस तरीके दोस्तों आप अपने Oppo A5 mobile में पैटर्न लॉक चेंज कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो चले प्लीज़ को लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.